कविटा कीचन में आप सभी का स्वाधत है आज हम बनाएंगे कोल्ड कोफी दो तरीके से तो चल लिए बनाना शुरू करते हैं तो एक कट्रोडी में हम दो चम्मच कोफी डालेंगे और इसमें हम थोरा सा पानी डालकर इसे हम अच्छी तरह से मिला लेंगे तो देखिये इसह हमने अच्छी तरफ से मिला लिया है अब हम एक मिक्सर जार लेंगे अब इसमें हम डाल देंगे ये मिक्स किया हुआ कोफी एक कप ठंधा दूद्ध अब इसमें हम डालेंगे दो सम्मच, चीनी, चीनी आप अपने टेस्ट के अनुसार डाल सकते हैं अब इसमें हम आइस क्यू डाल देंगे, चार से पांच, अब इसका ढगन लगा कर इसे हम ग्रैंड कर लेंगे, तो देखिए इसे हमने ग्रैंड कर लिया है, तो इसे अब हम एक गिलास में सर्व कर लेंगे, तो अब हम एक गिलास लेंगे, अब गिलास में हम चकलेट सिरफ डाल कर सद्या लेंगे इस तरह से अब इसमें हम ये कोल्ड कोफी डाल देंगे अब इसके उपर हम चोकलेट पाउडर डाल कर इसे हम कार्णिस कर देंगे इस तरह से तो अब हमारा कोल्ड कोफी बनकर तयार है अब हम दूसरा कोफी बनाएंगे चोकलेट कोल्ड कोफी तो इसे हम डालेंगे 2-úmh coffee थौड़ा पाणी डालका इसे हम अच्छी तरह से mix कर लेंगे तो देखिये इसमेंहे अच्छी तरह से mix कर लिया है अब हम एक mixer जाल लेंगे तो अब इसा हम डाल देंगे Mac- procure mix क्या हुआ अब इसमें डालेंगे एक पैकेक डैरी मिल्क चॉकलेट 20 रुपे वाली अब इसमें डाल देंगे एक कप दूद्ध, दो चम्मचीनी, 4-5 आईस क्यूब डाल देंगे और इसका ढखका लगाकर इसे हम ग्रैंड कर लेंगे तो देखिए इसे हमने ग्रैंड कर लिया है, अब हम एक ग्लास लेंगे, अब इसे हम चॉकलेट सिरफ से सजा देंगे इस तरह से अब इसमें हम चॉकलेट कॉल्ड कॉफी डाल देंगे अब इसके उपर हम चॉकलेट को कदू कस करके सजा देंगे अग इसके उपर हम थरा साथ चोकलेट सिरफ डाल देए तो देखिए ये चोकलेट कॉल्ड कॉफी बनकर तयार है आप भी अपने घर पर इस तरह से कॉल्ड कॉफी बना कर जरूर देखिए अगर आपको ये रेशिपी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद